काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है हमारा हर एक एग्ज़ाम में, चाहे वो जे के एस एस बी का एग्ज़ाम हो, चाहे एस एस सी का हो, चाहे किसी भी चीज़ का हो, चाहे इंडियन आर्मी का हो, तो political and physical DIVISION पे हमेशा ही कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम आज कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो मैक्सिमम हर एक एग्जाम में आ सकते हैं। बेसिक लेवल के क्वेश्चन है ये। Which of capital of India, देखिए इंडिया की कैपिटल का क्या नाम है, तो वो सबको पता है हमें, दिल्ली। देन हमारा जो सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप चाहे तो वीडियो को पास करके खुद से भी इसका आंसर दे सकते हैं। How many state and union territories are there in India. तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, इसमें टोटल आपकी 28 स्टेट्स हैं और 8 यूटीज़ हैं। जब से जम्मू कश्मीर और दमन दीव का रीऑर्गेनाइजेशन हुआ तो तब से आप 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। देन हमारा क्वेश्चन आता है, what is the largest state in India in terms of area. Area के हिसाब से सबसे बड़ी स्टेट कौन सी है? तो एरिया के हिसाब से सबसे बड़ी स्टेट आपकी आती है राजस्थान। देन फोर्थ क्वेश्चन आता है हमारा, which is the smallest state in area. Area wise छोटी स्टेट कौन सी है आपकी? तो वो है गोवा। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन जो है हमारा, which city is the capital of two state. ऐसी कौन सी सिटी है जो दो स्टेट्स की कॉमन कैपिटल है? तो वो है आपकी चंडीगढ़। देन क्वेश्चन आता है, which state was recently formed in 2014। जो लेटेस्ट स्टेट बनाई गई है ना कि यूटी, तो स्टेट कौन सी बनाई गई है सबसे लेटेस्ट? वो है आपकी तेलंगाना। 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग की गई थी। आता है which is the most and least populous state. सबसे ज़्यादा और सबसे कम पॉपुलेशन वाली स्टेट कौन सी है? सबसे ज़्यादा वाली है आपकी उत्तर प्रदेश और सबसे कम वाली है Sikkim. Name two union territories which have been given partial statehood. देखिए उनको एक स्टेटहुड, पार्शियल स्टेटहुड है, फुल स्टेटहुड नहीं है लेकिन इसे पार्शियल स्टेटहुड है। वो दो यूटीज कौन कौन सी हैं दोस्तों? तो वो आपकी एक है दिल्ली और दूसरा है Puducherry. Name any two states which share एक कॉमन बाउंड्री विद पाकिस्तान। कोई ऐसी स्टेट, दो स्टेट है जिनका कॉमन बाउंड्री है पाकिस्तान के साथ, तो वो है दोस्तों आपकी that is Gujarat and Punjab. On the basis of what the states are divide. देखिए स्टेट की रीऑर्गेनाइजेशन किस बेसिस पे की गई है ये सबको पता है हमारा, लैंग्वेज के बेसिस पे। जितनी भी स्टेट इंडिया में बनाई गई है मैक्सिमम वो लैंग्वेज के बेसिस पे उनको रीऑर्गेनाइज किया गया है, चाहे वो पंजाब हरियाणा हो, चाहे वो तेलंगाना हो, चाहे जो भी स्टेट हो। तो for today that's all. Next हम लोग फिर से कोई ना कोई MCQ डिस्कस करेंगे।